नमस्कार मित्रो, संस्कृत साहित तेवम संस्कृती के चैनल पे हितो पदेश के वीडियो में मैं डॉक्टर हरी निवास आपका स्वागत करता हूँ स्रेश्ट संतान के बिना व्यक्ति का जीवन कभी सुखी नहीं रह सकता है और वास्तिविक संतान वही है जो स्रेश्ट है स्रेश्ट संतान के गुणों की जर्चा चल रही है इसी संदर्व में की पुत्राग्याकारी हो तो छे सुख जो इस संसार के माने गए हैं अरथागमुनित्यम रोगित्पाच अरथागमुनित्यम्रोगित्पाच प्रियाच भार्या प्रियवादि नीच वस्यष्य Pुत्रोर्थ करीचिद्यां शड़ जीव लोकस्य सुखानि राजन बहिए इस संसार में इस मृत्य लोग में जीव लोग में च्छे प्रकार के सुखें मैंने ऐसे किया इसका मतलब पांच नहीं च्छे प्रकार के सुखें पहला अरथा गमूँ पैसे की आवक का साधन होना जाए इसी लिए लोग सरकारी नोकरी के पीछे पड़े रहते हैं काम करेंगे नहीं करेंगे तंखा मिलेगे प्राइवेट में अगर आप काम नहीं करेंगे तो नोकरी में दे निकाल देगा तंखा नहीं देगा छुट्टियां करेंगे तंखा नहीं देगा यहां तो सब चलता है कारी नौकरियों के पीछे लोग पड़े इसी लिए रहते हैं क्योंकि इसमें काम नहीं करना है और अर्थागम निश्चित हो जाता है अर्थागम हो ये पहला सुख है नित्यम अरोगिताचा और आप स्वस्थ सरीर के स्वामी हो किसी प्रकार की वीमारी ना हो नित्य काया गुजराती में कावत है उसमें कहते हैं पहलू सुखते जाते नर्या यानि दुनिया का सबसे पहला सुख है कि व्यक्ति स्वस्थ हो यहां अर्थागम को पहला सुख माना गया है क्रम में और दूसरे क्रम में नित्य निरोगी काया अगर शरीर ही रोगी हो तो फिर त बृत्यूंु से भी वह बत्तर हो जाता है को तीसरा प्रियाचभार्या है सग्ट्री वा देनीच छिए पथनी प्रिय हो कौछ बार एसा होता ए जो प्रियतमा होती है वो पत्नी नहीं और जो पत्नी होती वो प्रियतमा नहीं रहती है जिन लोगों ने love marriage की होती है प्रेम विवा के होते हैं विवाह के बाद वो भी प्रियतम और प्रियतमा नहीं रहते हैं पति पत्नी हो जाते हैं वैसे पति- वो बड़ा ही सोभाध्यशाली है वही अच्छा और सक्चा सुखी है जिसकी भार्या प्रियतमा हो ये बात यहां कहीं भाई ये तीसरी प्रकार का सुख माना गया है और मतुर भाष्णी स्त्री का साथ ये भी एक बहुत बड़ा जीवन का सुख है इन दोनों को इकठा मत कीजिएगा प्रियतमा पत्नी हो वो एक सुख है लेकिन किसी मदुर भाष्णी स्त्री का साथ जो मीठा बोलने वाली हो ये चौथे प्रकार का सुख है पांचमा सुख है वश में रहने वाला पुत्र पुत्र ऐसा हो जो पिता की आज्या पे पिता के एक सारे पे या तो स्रवन की तर है उनकी डोली उठा के उनको तीर स्यात्रा पे निकल जाए या राम की तर है वनको चला जाए चेहरे पे एक शिकन तक लेके ना आये ये पेक्षा कुछ जादा हो जाएगी लेकिन कम से कम पिता का मान सम्मान आदर करने वाला और पिता की आग्या का पालन करने वाला हो तो ये भाया पांचमा इस संसार का सुख है और छठा और अंतिम सुख माना गया है अर्थ करीच विद्या, आप पड़े हैं, आपने खूब शास्त्रों का द्यान किया, लेकिन आपका वो अध्यान, अगर आपको निर्धन ही मार देता है, आप उस अध्यान से अगर धनो पार्जन नहीं कर पाते हैं, तो उस अध्यान को यहां पे सुख देने वाला द्यान नहीं मारा गया ध्यान रखेगा हमारे यहां यह कहवत है कि शरस्वती और लक्ष्मी की बीच में बैर है जहां सरस्वती होती वहां लक्ष्मी नहीं होती और जहां लक्ष्मी होती वहां सरस्वती नहीं होती है लेकिन भाईया यहां पे उस सरस्वती को स्रेष्ट माना गया है लक्षमी जिसकी सहिली बनके आजाए यानि विद्या वो स्रेष्ट मानी है जो धनो पार्जन कर सके हमारे गुरुजी पंडिजी रामजी लाल सास्त्री करोली वाले जिनको मैं कई बार याद करता हूं या यह कहिए कि हर वक्त याद करता हूं हर वीडियो में उनका उलिक तो नहीं कर सकता हूं लेकिन मेरे जीवन के हर पल में हर कारि में हर कारि पद्धति में कहीं ना कहीं मुझे उनकी आद आती रहती वो इस बात को कहते थे पढ़ो पूत सोई जामे हडिया खदबद होई भीया विद्या तो वही पढ़नी चाहिए जिसमें धनो पारजन का साधन हो और यह देखे यहां पे भी यह वात कही गई है तो सट सुखानी राजन जीवन में यही छे प्रकार के सुख है तो भीया इन छे प्रकार के सुखों में वस में रहने वाला पुत्र यह एक सुख माना गया है चलिए अगले श्लोप पे चलते हैं को धन्यों बहुभी पुत्र है कुशूला पूर डाण कई वर में कहा कुला लंबी यत्रविश्रू ये ते पिताव भी कुशूल हो ना कांटों से भरा हुआ एक पात्र हो सरल भासा में हम आपसे कहने और और जो इसका वास्तिविकर्थ है जो कुधान ने है आप ये मान लिजिए कि भूसी से भरा हुआ अनाज रखने का अगर कोई पात्र है तो भीया ऐसे आपके पास बहुत सारे पात्र हो तो क्या फाइदा है यनि बहुत सारे कुपुत्र आपके हैं तो उनके होने से कोई लाब नहीं है ये की ही पुत्र स्रेष्ट है जो कुल का नाम रोशन करने वाला हो कुल का अवलंबन आधार हो कुल दीप हो जिसके नाम से पिता को जाना जाए देखे हमारे एक पंक्ति है कि पुत्रात शिष्यात पराजय मिच्छेत प्रत्येक गुरू किसी एक ऐसे स्रेष्ट शिष्षी की तलास में रहता है कि जिसके मिल जाने से उसको इस शीच का आनंद हो कि लोग ये कहके बुलाएं कि ये अरजुन के गुरू द्रोना चाह रहे है तो ऐसा प्रत्येक गुरू चाहता है जैसे ऐसे ही प्रत्येक पिता भी ये चाहता है हमेशा पुत्र अपने पिता के नाम से जाना जाता है दास रथी राम दसरत पुत्र राम लिकन अगर हमें दसरत का परिचे प्राप्त करना है तो दसरत किसके पिता थे ये सवाल आए राम के पिता यानि ऐसी संतान का होना कि जिसके नाम से पिता की पहँचान हो ये कौन जा रहा है तो ये सचिन तेंडूल करके पिता जा रहे हैं इस प्रकार से अगर कहा जाता है न तो पिता को अत्यंत आनद की प्राप्ति होती है तो ऐसा एक ही पुत्र स्रेष्ट है जो कुल का आधार हो, कुल का दीपक हो और जो पिता का नाम रोसन करे या जिसके नाम से पिता जाना जाए ऐसे बहुत सारे भूसे से भरे हुए अनाज के जो भंडार होते हैं जिसमें अनाज नहीं पर भूसा बरा हुआ है ऐसे बहुत सारे भंडार बेकार हैं ऐसे बहुत सारी संताने नहीं चाहिए आगी केते रिण करता पिता शत्रू माता चा वेविचारेनी भार्या रूप वती शत्रू पुत्रा शत्रू अपंडिता हा जो पिता रिण करके मर जाए या जो पिता रिण लेता रहे ऐसा पिता शत्रू होता है जो माता वेविचारेनी होती है वो माता शत्रू होती है कई बार आपने देखा होगा नशे में धुत्व लोगों के पास से रण करके और नित्य पती सराप पीते रहेंगे क्या अपनी संतान को सुख देंगे तो ऐसे पिता को शत्रू माना गया है कुछ ऐसी कुलांगार शत्रियां भी होती है जिनको संतान की नहीं पड़ी होती है आपने कई बार ऐसा सुना होगा कि किसी शत्री ने किसी ऐसी व्यक्ती का साथ प्रेम में पड़ गई जिसने उसका भी उपभोग किया और उसकी पुत्री का व्यूप भूकिया तो ऐसी व्यविचारणी स्त्री वो मानसिक रूप से ही इतनी बेकार होती है कि अपनी जो संतान है उसका सुख नहीं वो समझ सकती है उसको सिर्फ अपना सुख दिखाई देता है इसलिए ऐसी माता को यहां शत्रू कहा गया है उपवती भार्या शत्रू अब भई यह भले शत्रू हो लेकिन यह तो सब को चाहिए ऐसा दुस्मन सब चाहते हैं लेकिन यह वास्तविक्ता है रामवन में थे रावण की पास सीता की प्रसंसा उसके सुंदरी के लिए ही पहुंची सुर्प नखा ने जाके कहा कि बहुत स द्रोपदी का भी सुंदर ही उसका शत्रू था तम्यंती का भी सुंदर ही उसका शत्रू था यह यह कहिए कि द्रोपदी के पतियों को जो सजा मिली दमेंती के पती नल को जो सजा मिली या सीता के पती राम को जो सजा मिली या जो दुख उठाने पड़े सजा का अर्थ मेरा कोई कोड ने उनको सजा दे दी इससे नहीं है लेकिन उनने जो दुख उठाने पड़े वो इसी के कारण उठाने पड़े इसलिए का कि रूपवती भार्या शक्रुद सुंदर रिवान मिस्त्री जो हो वो शक्रुद होती है और भाया ये तो हमने पुराने उदाहन दिये वर्तमान काल में भी आप एक ढूणों के दस ऐसे उदाहन मिल जाएंगे कि जिसकी पत्नी बहुत सुंदर होगी आपको लगेगा कि ये तो आधा पागल है चलिए आगे चलते हैं पुत्रह शत्रु हो अपंडिता लेकिन जो अनपड़ हो ऐसा पुत्र शत्रु होता है पुत्र का पढ़ा लिखा होना समझदार होना विद्वान होना बहुत जरूरी है अगर पुत्र बेवकोप है अगर पुत्र अपंडित है तो उसको शत्रु माना गया है तो रिण करने वाला पिता शत्रु होता है व्यविचार करने वाली माता शत्रु होती है रूपवती पत्नी शत्रू होती है और बिना पढ़ा लिखा जो पुत्र है अपंडित पुत्र जो है उसको शत्रू माना गया है यस्यकस्य प्रसूतोपी गुणवान पूज्यते नरा धनुर्वंश्य विशुद्धोपी निर्गुणा किम करिश्यती बड़ी सुन्दर बात कही गी है हमारे यहां शास्त्र कहते हैं दैवायत्तम कुले जन्म बै किस कुल में जन्म होगा कौन मेरा पिता होगा कौन मेरी माता होगी ये निर्णे मैं नहीं कर सकता है ये निर्णे लेना मेरे हाथ में नहीं है लेकिन मदायत्तम तुब और शां मैं क्या करूंगा मेरा पुरुसार्थ क्या होगा ये तो मेरे हाथ में है तो ये किसी भी कुल में जन्म हो कहीं भी जन्म हो ना तो स्थान महत पून है ना माता पिता महत पून है ना घर परिवार महत पून है कुछ महत पून नहीं है वो एक वार अगर गुणवान हो गया तो सभी उसकी पूजा करते हैं तो जिस किसी भी कुल में जन्म हुआ हो गुणवान व्यक्ति हमेशा पूजा जाता है ये कहके अरे जान दो आप तो बड़े स्रेष्ट कुल में जन्में इसलिए आपको सब लोग इस प्रकार से करते हैं मेरा तो जन्म ही ऐसे कुल में हुआ नहीं भीया एक छुड के एक हजार उदाहरन ऐसे मिल जाएंगे दाशी पुत्र होकर के भी विदुर इतने स्रेष्ट विद्वान हुए कि विदुर नीती उनकी प्रक्षात है एक सामान ने गुरु के पुत्र थे लेकिन असामान ने विद्वान बनके और असामान दुड़ता के प्रतीक बनके शिक्षक कभी साधारन नहीं होता एक ऐसी परंपरा उन्होंने खड़ी की जिसके उपर आज भी हर शिक्षक गर्ब कर सकता है तो भी आपका जन्म कहां हुआ आपकी शकल कैसी है आपकी सूरत कैसी है आपका कुल कैसा है आपका परिवार कैसा है कुछ भी महत्व नहीं रखता है महत्व रखता है तो सिर्फ आपके गुण महत्व रखते हैं और अगर आप गुणवान होंगे तो सब जगे आपके पूजा की जाएगी अरे उत्तम से उत्तम बांस की वुरुक्ष में से बनाया गया धनुस भी निर्गुण होगा यनि अगर उस पे दोरी नहीं होगी उस पे प्रत्यंचा नहीं होगी तो धनुस किस काम का भी यह वो तो लाठी भी नहीं बन पाता है क्योंकि लाठी में फिर भी वो शक्ती होती है धनुस में तो लाठी की तरह प्रहार करने की भी शक्ती या शम्ता नहीं होती है उसकी शम्ता तो उसकी दोरी से ही आती है तो कितने भी स्रेष्ट बास से बना हुआ धनुस हो बिना दूरी के जैसे धनुस बेकार होता है ऐसे ही किसी भी कुल में व्यक्तिजन में है स्रेष्ट में है निक्रष्ट में ये महत पूर नहीं है महत पूर ही उसके गुण हुआ करते हैं और उनी से उसके फूजा होते हैं दहने बाद इससे आगे की चर्चा हम अगले वीडियो में करेंगे, मैं हूं डॉक्टर आरीनीबास, आनन्द लीजिए, ये तो उपदेश चल रहा है, नीती की बाते हैं, छोटे-छोटे श्लोग हैं, लिखके आपके सम्मू किसलिए प्रस्तुत कर रहा हूं, जिससे कि आप आपको पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि इन में से बहुत सारे श्लोग ऐसे हैं, जो आपको याद कर लेने चाहिए, यही तो इसका सबसे बड़ा फल है, सबसे पहले इसी की बात की लिए थे, पुना पुना आप सबकान, धन्यवादे.